हाँ खान फ्लैट गिन ले।
रेडी? मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं prahar times. आपको बता दें कि मुम्ब्रा शहर में कचरों को लेकर सिर्फ खेल खेला जा रहा है। सड़कों पर भी कचरों के साथ खेल हो रहा है और उसी तरह से दो दो कब्रिस्तान यहाँ पर है। शिया समुदाय का भी कब्रिस्तान है और बोरी समाज का भी यहाँ कब्रिस्तान है और यही एक रास्ता है उस कब्रिस्तान में जाने का। और आज शिया समुदाय का एक मजलिस भी है वहीं कब्रिस्तान में और यहीं से उन लोगों को जाना है। लेकिन ये देखेंगे आप कि कचरा यहाँ पर लाकर डंप किया जा रहा है और ये इसी तरह से यहाँ पर कचरा पड़ा हुआ है और लोगों को यहीं से आना जाना हो रहा है। काफ़ी बदबू यहाँ पर आ रही है कि आप यहाँ पर चैन से खड़े नहीं रह सकते। शिया समुदाय के भी कुछ लोग यहाँ पर हैं और रिदा रशीद भी यहाँ पर हैं। आ, क्या बताएंगे आप?
तीन दिन का हमारा यहाँ पर प्रोग्राम है कब्रिस्तान में, लेकिन यहाँ पर खड़े हो आपने भी नाक सांस रोक रखा होगा, इतनी बुरी हालत है। मैं तो खाली यहाँ की बात नहीं करूँगी, यहाँ की तो दिख ही रहा है आप लोग को क्या हालत है, लेकिन पूरे मुम्ब्रा में आज जगह जगह पे ऐसा कचरा पड़ा हुआ है कि लोगों को चलना मुश्किल हो गया है। मतलब बोलते ना, अगर इंसानों को चैन से जीना तो मिला नहीं जीते जी।
नहीं तो जिम्मेदार कौन है इसका? यहाँ पर कचरा है और रोड पर पूरा कचरा है।
मैं मैं आ रही हूँ ना, मैं आ रही हूँ, मैं आ रही हूँ। इंसानों को जीते जी तो जीने दिए नहीं मुम्ब्रा के शहर में कुछ लोगों ने। कब्रिस्तान में जाने के टाइम या कब्र में सोने के बाद भी यहाँ के चैन से सो नहीं सकते, इतना कब्र के बाजू में देखिए ना, कब्रिस्तान के बाजू में ही है। और ये डेवलपमेंट भी देखिए, ये डेवलप हो रहा है, डेवलप सिटी है हमारी, कितना लाखों स्क्वायर फुट का डेवलपमेंट हो रहा है। लेकिन मुम्ब्रा में आज कचरा, मैंने सभी अधिकारियों को कॉल किया, सभी अधिकारियों को कॉल किया, बोलते हैं मैडम हमारे पास जगह ही नहीं है मुम्ब्रा में। हम हम वो हम हम वो जमा कर से नहीं, यहाँ के मकरे साहब हो, यहाँ के जो, मेरा फोन लाओ,
किसको किसको लगाए थे फोन आपने? लगाइए फोन लगाइए, आप क्या बोलते हैं हमको भी सुनाइए, क्या बात की आपने?
अस्सलाम
मैं
बोलिए मत बात
बाद में आप बोलिए ना भाई, सभी की तकलीफ एक ही है अपनी। अली मदद, मेरा दूसरा फोन दो,
बस ये रिक्वेस्ट है, जल्दी काम करवा दिया आप।
इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए।
आप इनका सुन लीजिए जब तक कि मैं उसका बहन का भी सुनूं, मैं फोन
जी
क्या बोलना चाह रहे हैं?
लगा।
मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि मैं
ऐसे ऐसे हो जाइए भाई,
हाँ,
यहाँ यहाँ जो है, यहाँ मैं जिम्मेदारी है कि इमाम साहब हूँ,
घूम जाइए।
नाम क्या है?
नाम सैयद शजर मेहदी रिजवी है और मैं चाहता ही हूँ कि यहाँ जितनी जल्दी हो सके कचरे की सफाई हो जाए, क्योंकि यहाँ पर प्रोग्राम जब होता रहता है और ये जो आज़ादारी हम लोग की है, हाँ बहुत हाँ सिलसिला लगा हुआ है, तो इसलिए बहुत ज़रूरी है, बहुत सख्त ज़रूरत है कि यहाँ पे सफाई पे हो जाए, क्योंकि जो हमारे आते हैं मोमिनीन आते हैं उनको तकलीफ होती है।
आज भी प्रोग्राम है, आप लोग भी यहीं पर जा रहे हैं?
जी, हम लोग तो कंटिन्यू मतलब आते ही रहते हैं, हम लोग की खुद की कब्र है, मगर जब से ये कचरा फेंकने लगे इतनी परेशानी हो गई है कि बच्चे भी यहाँ से जाते तो उल्टी करते हुए जाते हैं। इतनी गलत हरकत है ये सब के मतलब दो दो कब्रिस्तान है, उसकी भी कोई इज्जत नहीं है। और हम लोग क्या तो ऐसा है कि किसी का होता है तो औरतें भी जाती हैं कब्रिस्तान में, मगर हम लोग का आना जाना इधर से दुश्वार है। तो इसका कुछ ना कुछ तो करना ही चाहिए कि जगह कोई कचरा फेंकने वाली तो है नहीं जो इधर कचरा फेंके जा रहा है।
जानवरों का जो वेस्टेड पार्ट है वो भी सब इसमें है, बद-, बदबू।
हर एक चीज़ यहाँ पे अगर जो है वो थोड़ी देर आके सिर्फ खड़े रह के देखे कि खड़े रहा जा रहा है क्या यहाँ पर। और लोग, हम लोग का तो आना ही जाना है यहाँ पे, क्योंकि हमारे घर की कब्रें हैं तो हमको आना ही है बराबर।
आप लोग कोई नेता वगैरह से संपर्क नहीं किए कि यहाँ पर ऐसा हो रहा है, यहाँ पर दो दो कब्रिस्तान है?
हम लोग तो बराबर बोल रहे हैं कब्रिस्तान वालों से, उन लोग भी बोल रहे हैं हम लोग बराबर संपर्क कर रहे हैं, तो क्या हो रहा है? कुछ भी नहीं हो रहा है, कोई नहीं सुन रहा है।
कोई नेता सुन नहीं रहा है। एक नेता यहाँ पर और आए हैं, जरा इनसे मिलो, इनसे पूछो जरा कि हटवाएंगे क्या, पूछो। ये भी नेता है।
अब मैडम आई है तो आप भी कुछ करिए ज़रा, देखिए कितनी परेशानी है, बहुत ज़्यादा बोले तो बहुत ज़्यादा ही परेशानी है। और किसी का इंतकाल भी होता है तो कैसे कैसे लोग जाते होंगे वो सोचिए ज़रा।
फोन लगा रहे थे, फोन लगा रहे थे, क्या हुआ
आज दोपहर में आज कोई फ़ोन नहीं उठा रहा है, क्योंकि दोपहर में हम लोग ने सभी लोग ने मिलके सभी अधिकारियों को फ़ोन किया था, तो अधिकारियों को मालूम है
किसको किसको लगाए फोन आपने?
मकरे हो या टीएमसी के तहरीम हो और वो दूसरे ऑफिसर को भी लगा जो टीएमसी के ऑफिसर है, एमसी को भी बोला मैडम जागाच नहीं है, कुठे जागा है, वो मेरे को पूछ रहे जगह है तो बताओ।
एम एमसी को लगाओ।
अभी कोई फ़ोन नहीं उठा रहा है क्योंकि मालूम है मैंने बोला था मैं चार बजे वापस से यहाँ आऊँगी, हम सभी चार बजे वापस से यहाँ आएंगे। उनको बताया उसी के लिए मैडम ने फ़ोन किया है वापस, कोई फ़ोन नहीं उठा रहा है। ऊपर से मुझे पूछा जाता है कि मैडम किधर जगह है तो बताओ। मतलब आज मुम्ब्रा में डेवलपमेंट हो रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है, डेवलपमेंट के लिए जगह है, इनको जीपी बनाने के लिए जगह है, लेकिन कचरे के लिए आपको पता है यहाँ पर जो कचरा छोटे-छोटे गाड़ियाँ लाके डालती है बड़े गाड़ी के लिए, वो ग-, छोटी गाड़ी भी डालने के लिए जगह नहीं है।
ये अभी मिट, मिट, मिट्टी मिट्टी कौन डाल रहा है?
मिट्टी तो अपने डलवा रहे हैं रोड बनाने की मिट्टी तो अभी अपने डलवा रहे हैं कि कम से कम ज़ायरीन को आने जाने का रास्ता सही हो जावे। गाड़ी घोड़ा जो आ रहा है अभी इसको हम जेसीबी से लेवल करेंगे। और इस तीन मर तो हम कर चुके हैं इधर। और करीब करीब एक महीने से मैं सबसे, राजन भाई हों या कोई भी हो, सभी से मैंने गुहार लगाई है, लेकिन आते हैं हाँ हाँ हो जाएगा, दो डब्बा उठाया, दो डंपर उठाया, उसके बाद गुल। मगर ये डलवाने वाला मेन गुनाहगार है जिसने ये स्टार्ट किया। अब ये बोलते हैं कि फलाने साहब ने, शानू भाई ने डलवाया है, शुरू किया है, तो बोले जितेंद्र अवार्ड। यहाँ के वॉचमैन को पूछते हैं, बोलते हैं हम लोग क्या करें साहब, हम लोगों ने दो दो तीन तीन मरतबा मना किया, उधर से फोन आ जाता है, अवार्ड साहब का आ जाता है, तो कभी शानू भाई का आ जाता है कि डालो वहाँ। तो हम लोग यहाँ यहाँ पर ऐसी ऐसी वो झड़ियों की गोनी रहती हैं, क्या नाम है अपने मुर्गी वालों की, कि देख के तबीयत जो है परेशान हो जाती है। हम लोग तो खैर मजबूरी है कि हमको आना ही आना है, हम इंतज़ामिया हैं तो हमको तो करना ही करना है। हम सुबह से शाम तक, हम कल बारह बजे रात तक इधर थे, दस गाड़ियाँ इनकी जो छोटी थी हम लोगों ने वापस किया है।
जिनका फोन आता है उन लोगों से आप लोग नहीं बोले कि हमको तकलीफ हो रही है, वहाँ कब्रिस्तान है, हम लोग को जाना होता है वहाँ से,
अरे हम लोगों ने हम लोगों ने बरजस्ता एकदम उनके यहाँ जाके, यहाँ तक कि राजन भाई ने बाबू मकरे के सामने बुला के मतलब झाड़ा भी कि ये जल्दी से जल्दी हटाओ, लेकिन बाबू मकरे जगह नहीं है, फलाने बोलते हैं जगह, जो ऑफिसर आता है बोलते हैं जगह नहीं। अरे उसकी ठेका हमने लिया, तुमने तुमने ठेका लिया तो तुम इसकी जिम्मेदारी समझना चाहिए ना, क्यों तुमने ठेका लिया कचरा उठाने का? अगर तुमने ये ठेका लिया, टेंडर लिया, तो तुम ये सोच के लेना चाहिए ना कि हमको जगह कहाँ फेंकनी है। तो जब टे, टेंडर ले रहे थे तब भी उसका भी जगह का भी टेंडर लेना चाहिए था ना,
तो व्यवस्था करना चाहिए, है ना।
व्यवस्था करना चाहिए था।
मुंब्रा शहर के लोगों से तो टैक्स बराबर लिया जा रहा है, हा?
ये नहीं कि हाँ, मुंब्रा के लोग टैक्स भरते हैं कि नहीं भरते बिना टैक्स के?
अभी टैक्स टैक्स का जो है शास्ती का जो है छूट दे के टैक्स वसूली चालू होने वाला है और कचरे का कुछ बंदोबस्त नहीं हो रहा है।
हाँ,
थाना का कचरे की बात हो रही है, विधायक थाने की कचरे की बात कर रहे, मुंब्रा के कचरे का क्या है?
हाँ, अभी उन्होंने कुछ कहा है, वो सुने कि नहीं?
नहीं, मैंने नहीं सुना। क्या कहा भाई ने? मैंने नहीं सुना।
किसी का किसका फोन आ जाता है।
<laughs> मुझे क्या नहीं मालूम है क्या? मुझे तो सभी मालूम है किसका फोन आ रहा है, कौन क्या कर रहा है।
मैं एक महीना जब से बारिश है तब से शुरू है, तब से बोला जाता है, बेचारे वॉचमैन आते हैं मना करते हैं और फिर उनका फोन आ जाता है।
और ये जगह है ना, ये जगह है ना, लास्ट टाइम हमने विजिट करवाया था फॉरेस्ट को, मैंग्रोव्स का विजिट हुआ था। ये जगह पे मैंग्रोव्स है, ये जो जगह है ना, ये जगह पे मैंग्रोव्स है, यहाँ पर कचरा डंपिंग नहीं हो सकता है। मेरे सामने उनको फाइन लगाया गया, मकरे साहब के सामने, मकरे साहब जो है कचरा डिपार्टमेंट में, मेरे सामने उनको फाइन लगाया फॉरेस्ट वाले ने, क्या आपने ये कचरा हमारे जगह पे डाला कैसे है? मतलब सोचो, आज इतना बड़ा विषय है पब्लिक का और कोई जवाब देने वाला नहीं है।
अभी मेन मुद्दा अभी मेन मुद्दा है हटाना यहाँ से, क्योंकि अभी ये आधे घंटे में मजलिस चालू होगी, लोगों का आज तो हटना मतलब कोई संभव नहीं है।
नहीं, एक घंटे में अभी हमारी जो है सोलह को सोलह तारीख को एक बहुत बड़ा जुलूस है आने वाला सुहाना से।
अच्छा, ये
सोलह तारीख से को जो है शाम को हमारा बहुत बड़ा जुलूस है जिसमें पाँच छः हज़ार लोग
गए पाँच छह दिन से अपना चालू
यहीं पर आएंगे।
यहीं पर आएंगे, सुहाना से निकल के यहाँ आएंगे। और सत्रह को टोटल लेडीज़ का है जो जिसमें तीन चार हज़ार लेडीज़ें आती हैं। अब उनके लिए हम परेशान हैं, चाहे रिदा मैडम हो चाहे कि सबसे गुहार इसीलिए लगा रहे हैं कि कैसा भी आप लोग
सभी इतने बड़े बड़े जो है कार्यक्रम प्रोग्राम है इन लोगों के और इतना बदबू यहाँ पर आ रहा है खड़े, तो इसको हटाने का आप क्या बंदोबस्त करेंगे?
गए आठ दिन से, गए आठ दिन से, सुनिए ना, गए आठ दिन से, गए आठ दिन से मैं भी खुद भाइयों के साथ लगी हूँ, मैं भी खुद फोन कर रही हूँ।
ठीक है, लोग राजनीति कर रहे हैं, अलग चीज़ है, आप क्या कर रहे हैं?
उसके बाद आठ दिन से इनके पीछे लगने के बाद सुबह चार गाड़ियां उठाई है, नीचे से लेके ऊपर दसवें ऑफिसर ने भी बोला मैडम उठाया ना, आपके बोलने पे चार गाड़ी उठी ना मैडम, लेकिन चार गाड़ी जब हमने भेजा दीवा में तो उन्होंने खाली करने से मना कर दिया और हमारे पास कहीं जगह है नहीं जहां हम वो कचरा खाली करें। तो सोचो क्या हो रहा है। आज कचरे के लिए कोई आवाज़ उठाने वाला नेता नहीं है। आज थाना का कचरे के लिए आवाज़ उठाया जाता है, लेकिन मुम्ब्रा के कचरे के लिए कोई जगह नहीं है। रास्ते पे डाल के वो छाटनी की जा रही है, लेकिन पब्लिक उसमें से चल रही है। मतलब मुम्ब्रा की हालत क्या है, जवाब देने वाला नहीं है।
कब तक हटेगा, कब तक हटेगा? आखिरी सवाल, कब तक हटेगा? क्योंकि इनका मेन मकसद है कि यहाँ से कचरा ये हट जाए, सहूलियत हो जाए आने जाने के लिए, मैयत ले जाने के लिए इनका कार्यक्रम यहाँ होता है।
अगर ये
क्योंकि जैसे कि राजन दादा भी बोल चुके हैं हटाने के लिए, उसके बावजूद भी नहीं हटा है। मखरे साहब को बोले थे हटाने के लिए,
राजन दादा को भी यही बोला गया डिपार्टमेंट के लोगों ने जगह नहीं है और हम दूसरे जगह ले जाते हैं।
जगह नहीं है। हाँ।
लास्ट टाइम ही पता है आपको हॉस्पिटल के अपना स्टेडियम के बाजू में जगह दी गई थी, वहाँ से क्यों हटाया इनको स्टेडियम के बाजू में से?
हाँ,
मतलब क्या हुआ है राजनीति पता है, जैसे कि तुम नेता के कोई खास हो तो आपको नहीं जगह आया तो यहाँ डाल दो, मतलब लोगों के लिए कोई जगह ही नहीं है। अगर नेता को नहीं जमा, मेरे प्रोजेक्ट के बाजू में बांस नहीं आना चाहिए तो इधर आ गया। अभी इनके प्रोजेक्ट को इनको तकलीफ नहीं है, बाजू में नहीं नहीं बिल्डिंग के बाजू में नहीं, इनके प्रोजेक्ट के बाजू में मैं नहीं, पब्लिक के रस्तों पे डाल दो, पब्लिक चिल्लाते रहेगी, लेकिन यहाँ का नेता ने को तकलीफ नहीं होना चाहिए, नेता के खास लोगों को तकलीफ नहीं होना चाहिए।
कहीं भी उठा के किसी की भी बिल्डिंग के बाजू में डाल दो, वहाँ डाल दो, यहाँ डाल दो।
अब ये प्रोजेक्ट दूसरे प्रोजेक्ट बन रहे उनके रास्ते में नहीं आ रहा है ना, ये ये पब्लिक के रास्ते में आ रहा है, ये कब्रिस्तान के सामने है, कब्रिस्तान को छटा ही हुआ है, कितना दूरी पे है कब्रिस्तान देखिए ना। जहाँ पर हम साफ रखते, जहाँ पर हम स्वच्छता रखते, जहाँ पर हम इतने पाक से जाते हैं, आज क्या हालत है वहाँ पर। यहाँ से लोग इतने पाकीजी से जाएंगे, है वहाँ पर जाने का रास्ता?
नहीं। अभी साफ आप कब तक करवाएंगे इसको, मैं ये पूछ रहा हूँ एकदम साफ, क्योंकि आपको एकदम क्लियर चाहिए।
मैं तो मैं तो
जी, हमको क्लियर चाहिए,
भाई
आप क्लियर कराएंगे?
क्लीन
आ, उनको क्लियर चाहिए और मुझे भी क्लियर करके चाहिए, क्योंकि उनका प्रोग्राम नहीं, ये प्रोग्राम मेरा भी है, मैं भी उसमें शामिल होने वाली हूँ, इसलिए ये प्रोग्राम उनका नहीं, ये प्रोग्राम हम सभी का है।
जी जी, सबका
इसलिए प्रोग्राम में आने वालों के लिए मेरे को भी इस रास्ते पे, मैं तो चाहूँ कि चद्दर बिछा दूँ उन लोग के लिए, लेकिन हम इस गंदगी को नहीं हटा पा रहे, ये सबसे बड़ा दुविधा है। आज मैंने शाम सुबह दोपहर में भी हम लोग ने जम के बोला था कि ये हमको शाम को साफ चाहिए, लेकिन कोई आया नहीं। आपके सामने मैंने सभी को फ़ोन लगा दिया, फ़ोन अभी उनको पता है मैडम को क्या जवाब दे। अभी वो चार टेम्पो का तो हम लोग वो चार जो कचरा का गाड़ी वो बोल बोल के थक गए तो अभी नहीं।
टैंडम पर हाँ
लेकिन क्या होगा अगर ये रात में नहीं हटा, अभी भी मैंने थोड़ी देर पहले बात की थी, रात में नहीं हटा ना तो कल है ना ये जुमलों के दरवाजे पे ले जाके डालने का भी काम रिधा रशीद कम नहीं करेगी अगर ये रात को नहीं हटा। हम लोग का प्रोग्राम ये पाँच छः दिन चलने वाला है, आज का पहला दिन है, बराबर दूसरा दिन है हमारा, तो इसलिए सत्रह तारीख का बहुत बड़ा प्रोग्राम है, खास करके महिलाएं, खास करके महिलाएं आएंगी सत्रह को, साथ में बच्चे होंगे, तो इससे डेंगू और मच्छर देखा आप खड़े नहीं हो पा रहे हम लोग।
नहीं, दूसरा दिन सोलह और सत्रह
तो इसलिए मैं तो रिक्वेस्ट करूंगी टीएमसी से, हमारा कोई नहीं है मुम्ब्रा में, हमारा विधायक सो रहा है, हमारे नगर सेवक तो ऑलरेडी सो चुके हैं, उन लोग का भी है नहीं ना, उन लोग प्रोजेक्ट में अभी है, उनको इस बार इलेक्शन लड़ना भी नहीं है। तो मैं टीएमसी से रिक्वेस्ट करूंगी कि ये जल्द से जल्द साफ़ करे, बहुत तकलीफ़ है कचरे से मुम्ब्रा के लिए। और इंशाल्लाह मैंने को जैसे आपने कहा है, मैं भी मेरी पूरी कोशिश करूंगी साफ़ करवा के लेने के लिए। शुक्रिया।
तो आपने सुना कि यहाँ पर आगे दो दो कब्रिस्तान है और यहाँ से ही लोगों का आना जाना हो रहा है। हालांकि शिया समुदाय की तरफ से ही बताया जा रहा है कि ये मिट्टी यहाँ पर गिराई गई है ताकि लोगों को जो है आने जाने के लिए थोड़ा राहत मिले, क्योंकि ये कचरा जो यहाँ पर डंप किया गया है ये काफ़ी बदबू यहाँ से आ रही है। बहुत इसमें कचरा है, सब वेस्टेड पार्ट हैं जानवरों के, और इसको हटाने का भी प्रयास जो है अब किया जा रहा है कि जो है ये हटाया जा सके। क्या कह रहे हैं आप?
हम लोग रात भर खड़े रह के यहाँ देखेंगे, कोई और कचरे की गाड़ी यहाँ आए नहीं, हम सभी यहाँ खड़े रह के देखेंगे। कचरे की गाड़ी आएंगी तो रास्ते पे गाड़ी खड़ा करेंगे और रास्ता ब्लॉक कर देंगे। अगर कचरे की गाड़ी कचरे के लिए जगह नहीं है ना, तो यहाँ पर है ना कोई गाड़ी चलने की जगह नहीं छोड़ेगी रिदा रशीद और हम सभी लोग मिलके। लेकिन कचरे को व्यवस्था करिए जल्द से जल्द और लोगों को जो तकलीफ है ना उससे आसानी करिए, नहीं तो हम लोग सब लोग यहाँ खड़े रहेंगे और खड़े रह के देखते हैं फिर कौन आता है यहाँ पर।
ये कचरा उठवा के रोड पर रखेंगे।
बोलो, कचरा रास्ते पे लाएंगे पूरा।
इनका कहना है कि रात में यहाँ पर अगर कोई गाड़ी आती है कचरा डालने के लिए तो उसे रोका जाएगा, लेकिन अहम मकसद ये है कि यहाँ पर कचरा डंप ना किया जाए, क्योंकि बगल में ही कब्रिस्तान है, लोगों को आने जाने में काफ़ी तकलीफ़ होती है।